Hello everyone, welcome to the channel. तो आज आप लोग के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आया हूं। आप लोगों में से जितने भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने iti कर रखा है, उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए, अगर आपने iti किया हुआ है और आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम लोग आपको बताने वाले हैं कि UPSSSC की तरफ से iti के छात्रों के लिए एक बम्पर भर्ती निकली है। जी हाँ, सही सुना आपने, बम्पर भर्ती। बम्पर भर्ती किस चीज़ की निकली है? iti instructor की निकली है, अनुदेशक का पद निकला है UPSSSC की तरफ से। चलिए आइए देखते हैं नोटिफिकेशन और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या है, ये आपको बताते हैं। अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये है UPSSSC की तरफ से जारी किया हुआ नोटिफिकेशन। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की जो आपकी डेट है वो शुरू हो रही है अठारह एक दो हज़ार बाईस से, और ऑनलाइन आवेदन शुल्क सबमिट करने की अंतिम तिथि आठ दो दो हज़ार बाईस, यानी आप कह सकते हैं कि जो इसका फॉर्म है वो अठारह तारीख से शुरू होगा और दो फरवरी तक, आठ फरवरी तक आपका रहेगा, और आवेदन में संशोधन की जो अंतिम तिथि है वो पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस है। अब आते हैं नीचे, आइए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन आपको करना है और UPSSSC की वेबसाइट पर आपको, आपको ये जो एग्जाम है उसका, जिसके लिए जो आपको अप्लाई करना है वो आपको UPSSSC वेबसाइट से करना है, या फिर आप सरकारी रिजल्ट पे भी जाके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये जानना है यहाँ पे कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ अभ्यर्थी का प्रमाणीकरण लॉगिन, यानी इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपने पीईटी की जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसमें आप अपेयर हुए हो, पीईटी का जो आपका एग्ज़ाम है वो आपने दिया हो, आपने उसके लिए रजिस्टर किया है। अगर आपने उसके लिए रजिस्टर किया है तब आप इसके लिए भर सकते हैं। अगर आपने पीईटी के लिए आपने रजिस्टर नहीं किया था, उसका एग्ज़ाम नहीं दिया था, तो आप इसको नहीं भर सकते, क्योंकि यहाँ पे जो प्रारंभिक अर्हता है वो यही है कि आप पेट क्वालिफाइड या फिर पेट अपेयरिंग आपका होना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं कि आगे क्या करना है। आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे लिख रहा होगा, यहाँ पे जो फीस है वो आपकी मात्र पच्चीस रुपये शुल्क रखा गया है। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं, चाहे आप जिस भी कैटेगरी के हों, सभी को मात्र पच्चीस रुपये आपको फीस देनी है और उसके बाद फॉर्म भर के आपको प्रिंट आउट ले लेना है। बात करते हैं अगर सीट्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर लिख करके आ रहा है, अनारक्षित के लिए एक हज़ार बयालीस है, अनुसूचित जाति के लिए पाँच सौ छब्बीस है, अनुसूचित जनजाति के लिए चौवालीस है, अन्य पिछड़ा वर्ग है आपके छः सौ इक्यासी, आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस है आपका दो सौ ग्यारह, यानी ओवरऑल बात करें तो पच्चीस सौ चार भर्ती है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही सही सुना है आपने, पच्चीस सौ चार यानी करीब ढाई हज़ार से अधिक भर्ती आई है iti के लिए। खासतौर से वो कैंडिडेट जो iti करे हुए हैं और तैयारी कर रहे हैं सरकारी एग्जाम की, तो बहुत ही अच्छा मौका है आपके पास में अच्छे से अच्छी तैयारी करके, अच्छे से अच्छी तैयारी करके इस जो आपकी बम्पर भर्ती है इसमें सिलेक्शन कराने का। चलिए आगे देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ आपको टेबल्स दी हुई हैं, और आगे बढ़िए और आगे आप पन्ने पलटते जा रहे हैं। यहाँ पे आप देखिए कि अनिवार्य अर्हता क्या है। शैक्षिक रूप से अगर आप बताएं तो यहाँ पे नंबर वन पॉइंट ये लिखा है कि माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की हाईस्कूल परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष परीक्षा प्राप्त कोई परीक्षा अवश्य उत्तीर्ण की हो। नंबर दो है आपका व्यवसायों विषयों में अर्हता प्राप्त। तीसरा है आपका डीजीटी के अधीन विभिन्न व्यवसायों में से किसी एक व्यवसाय में अनु-, अनुदेशक का प्रमाण पत्र होना चाहिए। अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आयु सीमा की बात करते हैं तो आयु सीमा 21 साल से 40 साल के बीच अगर आपकी आयु है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं।
फिर और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पेज पे आते हैं, चयन का आधार। इसमें आप देख लीजिए क्या पॉइंट्स लिखा हुआ है, आप स्क्रीन पे देख लीजिए, पढ़ लीजिए। इसमें जो आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका सौ अंकों का होगा, उसमें से जो आपके मार्क्स आएंगे उसका अस्सी परसेंट आपका लिया जाएगा। बाकी जो आपने सी I T S किया हुआ है उसमें से जो आपका मार्क्स आया है उसका ट्वेंटी परसेंट लिया जाएगा। ओवरऑल जो आपका हंड्रेड परसेंट की मेरिट बनेगी वो इस हिसाब से बनेगी कि सी I T S का ट्वेंटी परसेंट और जो आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा उसका एट्टी परसेंट, ये दोनों ऐड करने के बाद जो आपकी मेरिट होगी वो आपकी मेरिट ली जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं, परीक्षा की योजना एवं कार्यक्रम एवं पाठ्यक्रम। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अभी भी कुछ समय सूची नहीं दी गई है, यानी अभी टाइम टेबल नहीं बताया गया है कि कब एग्जाम कराया जाएगा। लेकिन आप ये मान के चलिए कि अब जून, जुलाई, अगस्त में ही आपको इसका एग्जाम देखने को मिलेगा। तो आप लोगों के पास काफ़ी समय है, मान के चलिए कि छः से सात महीने आपके पास आराम से तैयारी करने के लिए मौजूद हैं। iti instructor में अच्छी तैयारी करने के लिए आपको करना क्या है, आपको electrical vision की हेल्प लेनी है। यहाँ पर आपको अच्छे नोट्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं जो कि इस भर्ती में आपको सफल बनाएंगे, और सफलता के साथ साथ आपको जब नोट्स मिलेंगे, नोट्स के साथ साथ आपको वीडियो कोर्स भी प्रोवाइड कराया जा रहा है, जिससे जो आपका टेक्निकल पोर्शन है जो कि इस एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, और इस एग्जाम में जब आप एग्जाम देंगे तो आपको वो सब टॉपिक्स आपको आने चाहिए जो आपने दो साल में पढ़े हुए हैं, तो उसको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप उसको पढ़िएगा तभी आपका सिलेक्शन होगा। ये हम लोग मानते हुए हम लोगों का जोर इस बात पर रहेगा कि आपको टेक्निकल अच्छे से पढ़ाएं, और जो टेक्निकल का जो वीडियो कोर्स आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, जितने बच्चे भी उसको लिए हैं और जितने बच्चे भी इन फ्यूचर लेंगे, मैं आप सभी से यही कहूंगा कि उसको दो से तीन बार आप जब उसको रिवाइज करिएगा, जितने भी वीडियोस आपको दी जाएंगी उससे आप जब पढ़िएगा तो मुझे पूरा भरोसा है कि आपका इस एग्जाम में अच्छे से अच्छा नंबर जरूर आएगा। तो अब सवाल ये उठता है कि जो भर्ती आई है इसमें पढ़ना क्या क्या है, लिखित परीक्षा में क्या पढ़ना रहेगा। तो देखिए आप लोगों को बता दें कि जो भर्ती है ये क्या है, iti instructor की है, और iti instructor की भर्ती है, सौ क्वेश्चंस आएंगे, सौ नंबर का पेपर रहेगा। उस सौ नंबर में आपको मेनली किस पे फोकस करना है, आपको टेक्निकल पे फोकस करना है, जो आपने दो साल iti में पढ़ा हुआ है उसी को आपको अच्छे से तैयार करना है। तो सीटें बहुत ज़्यादा हैं, संख्या बहुत ज़्यादा है, पच्चीस सौ संख्या है, पच्चीस सौ चार सीटें हैं। तो मेरा मानना यह है कि जितने भी बच्चे तैयारी करेंगे, अच्छे से तैयारी करेंगे, तो आप सभी के चांसेस बहुत ब्राइट रहेंगे और आप सभी के होने का जो चांस है वो बहुत अच्छा रहेगा। तो जितने बच्चे तैयारी कर रहे हैं आप लोग अच्छे से तैयारी करिए और electrical vision की हेल्प जरूर लीजिए, ताकि आपकी जो तैयारी है उसको और अच्छे से मॉडिफाई किया जा सके और अच्छे से आपको तैयारी कराई जा सके। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बच्चे बहुत से टॉपिक्स वो पढ़ के चले जाते हैं जो एग्जाम में नहीं पूछे जाते, या फिर वैसे नहीं पढ़ते हैं जैसे पढ़ना चाहिए। तो किसी की गाइडेंस में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा बेहतर रहेगा बनिस्बत अगर आप अपने खुद से अपने से पढ़ रहे हैं, क्योंकि बहुत कुछ दिया रहता है पढ़ने को, लेकिन क्या एग्जाम में पूछा जाता है, कैसे एग्जाम में पूछा जाता है, ये जब आपको कोई पढ़ा रहा होगा तभी आपको पता चल पाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप में से जो संख्या ऐसी होनी चाहिए जो सिलेक्शन पाए। तो मैं ये चाहता हूँ कि जितने बच्चे सिलेक्शन पाना चाहते हैं वो electrical vision की सहायता लें और व्हाट्सएप करें। व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा और स्क्रीन पर जो आप व्हाट्सएप नंबर दिख रहा है उस पर जानकारी लें और वीडियो कोर्स और मटीरियल अपने एड्रेस पर जरूर मंगाएं।